Hello mommies, welcome back to my channel. अगर आपका बच्चा भी रोज़ potty नहीं करता है या फिर potty करते वक्त रोता है या फिर बहुत ज़्यादा हार्ड potty करता है या फिर potty के लिए बैठना ही नहीं चाहता, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। आज इसके इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बच्चों के हार्ड potty या फिर टाइट potty को ठीक करने के बहुत ही आसान घरेलू उपाय। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। जनरली ये प्रॉब्लम तब शुरू होती है जब हम सिक्स मंथ के बाद बच्चों को सॉलिड देना स्टार्ट करते हैं, क्योंकि बच्चों की जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो अभी पूरी तरीके से डेवलप नहीं होती है, अभी वो बन ही रहा होता है। लेकिन क्योंकि सिक्स मंथ तक बच्चा सिर्फ माँ का दूध लेता है, जिसको पचाना बहुत ही आसान होता है, बच्चों के डाइजेस्टिव सिस्टम को कोई मेहनत नहीं करना पड़ता है इसको पचाने के लिए। लेकिन अब जब हम बच्चे को सॉलिड देने लगते हैं तो उनका डाइजेस्टिव सिस्टम को भी वर्क करना पड़ता है, जिसकी वजह से बच्चा जो है आसानी से कुछ चीज़ों को पचा नहीं पाता है और बच्चे को कब्ज या फिर हार्ड potty, टाइट potty जैसी समस्या होने लगती है। तो अब हम बात करते हैं कुछ घरेलू उपाय के। सबसे फर्स्ट पॉइंट है, शुरुआत में जब आप बच्चे को सॉलिड देना शुरू करते हैं तो बच्चे को अच्छे से ज़्यादा पका हुआ और फ्रेश खाना खिलाएं ताकि बच्चा उसे आसानी से पचा ले। नेक्स्ट पॉइंट है कि बच्चे के लिक्विड इंटेक जितना ज़्यादा हो सके बच्चे को दिन भर में पानी पिलाएं। हो सके तो जब बच्चा सुबह उठता है उसके बाद उन्हें हल्का गुनगुना पानी पिलाएं, जिससे बच्चे का पेट जो है वो अच्छे तरीके से साफ़ हो जाए। नेक्स्ट पॉइंट है कि बच्चों को फ्रूट प्यूरी खिलाएं। सबसे पहला फ्रूट है एप्पल। एप्पल में पेक्टिन मौजूद होता है जो कि बच्चों के पेट को साफ़ करता है बिल्कुल अच्छे तरीके से। और नेक्स्ट है पपाया। पपाया भी जो है बच्चों को कब्ज से, हार्ड potty से बहुत राहत दिलाता है, इसलिए बच्चे को आप पपाया की प्यूरी खिलाएं जब भी बच्चे को हार्ड potty होती है। साथ ही आप बच्चे को फ्रूट के जूसेस के जगह आप बच्चे को डायरेक्ट फ्रूट की प्यूरी खिलाएं। इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर होता है जो कि ड्यूरिंग हार्ड potty या फिर कब्ज के समय हमारे बॉडी को चाहिए होता है। क्योंकि अगर आप बच्चे को जूस देते हो तो जो फाइबर कंटेंट होता है वो बाहर हो जाता है और सिर्फ जूस मिलता है। लेकिन अगर बच्चा फ्रूट लेता है तो उसे फाइबर भी मिलता है जो कि बच्चे को कब्ज, हार्ड potty से राहत दिलाता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि बच्चे को अजवाइन और जीरे का पानी दीजिए। अजवाइन या जीरा हम सबको पता है कि डाइजेशन के लिए कितना अच्छा होता है। तो अगर बच्चे का भी डाइजेशन बिगड़ा हुआ है तो आप बच्चे को एक गिलास पानी में आधा चम्मच अजवाइन और आधा चम्मच जीरा को साथ में लेकर और उसे अच्छे से बॉईल कर लें और उसके बाद उस पानी को ठंडा होने दें और एक से दो स्पून बच्चे को दिन भर में पिलाएं। इससे भी बच्चे का डाइजेशन बहुत अच्छी सही हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि अगर बच्चे को हमेशा हार्ड potty की प्रॉब्लम होती है, बार बार बच्चे को कब्ज हो जाता है, बच्चा potty करना ही नहीं चाहता है, तो बच्चे के डाइट में चेंज करिए। आप ज़रूर बच्चे को कुछ ऐसा खिला रहे हैं जिसकी वजह से बच्चा को जो है वो पेट में प्रॉब्लम हो रहा है, बच्चा डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा है। बच्चे को हमेशा घर का खाना खिलाइए, बच्चे को फाइबर रिच डाइट खिलाइए, बच्चे को रोज़ दाल खिलाइए। दाल तो बच्चे को रोज़ दीजिए, इससे बच्चे का पेट बहुत अच्छे से साफ़ होता है, क्योंकि दाल, दलिया, फ्रूट्स, ओट्स और ग्रीन वेजेस, इन सब में फाइबर भरपूर मात्रा में होती है जो कि बच्चे के पेट में कब्ज बनने ही नहीं देती है।
आप बच्चे को रोज़ दाल चावल खिलाइए, आप देखिए बच्चे को कभी भी पेट संबंधित समस्या होगी ही नहीं। नेक्स्ट पॉइंट है कि कम से कम दो साल तक बच्चे को बिल्कुल घर का खाना दे, बाहर की चीज़ें बिल्कुल अवॉइड करें। बिस्किट, चिप्स, लेज, चॉकलेट, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा मैदा की बनी होती हैं और साथ ही हाइजीनिक भी नहीं होती हैं बच्चों के लिए और बच्चे का डाइजेस्टिव सिस्टम भी अभी वीक होता है, जिसकी वजह से बच्चे इन्हें पचा नहीं पाते हैं। बच्चों को कब्ज होने लगती है, हार्ड potty होती है, ब्लीडिंग होती है potty में, जैसी समस्या जो है वो आने नेक्स्ट पॉइंट है कि बच्चों के खाने का रूटीन सेट कर दे, रोज़ाना बच्चे को एक ही समय में खिलाएं।
नेक्स्ट।
इसके साथ अगर आपने सारे रेमेडीज़ अप्लाई कर दिए, कोई काम नहीं हो रहा है तो सीधा डॉक्टर से मिले। Thank you mommies. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें।